अब आज सबको एडवांस फोटो एडिटिंग करने का शौक है और इसलिए डाउनलोड करना चाहते हैं Adobe Lightroom को आज की इस वीडियो में बताएंगे आप लोगो कि कैसे आप लोग Adobe Lightroom को डाउनलोड कर सकते हो अपने PCA Laptop में वो भी 100% जेन्वेन तरीके से तो आज ओ देखते हैं अब आपको सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा जिसको open कर लो दिन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा यहां सबसे पहले country चूज करो और फिर आपको तीन options मिलेंगे individual, business और student teachers तो अगर आप लोग lightroom को single device में यूज करना चाहते हो तो individual plans ले लो या multiple device में करना है तो business plan अब यहां नीचे आएंगे तो देखो यहां सारे softwares है Photoshop, Premiere Pro, Illustrator अब यह देखो यहां पर lightroom का plan मिल रहा है साथ में 1TB का cloud storage है अगर आपको सिर्फ lightroom चाहिए तो आप single buy कर सकते हो लेकिन जो कोई photo editing करता है तो आपको Photoshop और Illustrator की भी जरूत पड़ेगी साथ में Adobe stock की भी और इन सब को अलग-लग buy करोगे तो ज़ादा पैसे खर्चोंगे इसलिए यहां देखो creative cloud all apps का plan है जिसमें आपको 20 से भी ज़ादा Adobe के software मिल जाते हैं एक ही plan में साथ में 100GB का cloud storage मिलेगा तो यहां second वाला plan चूज करेंगे जिसमें आपको first 14 days का free trial मिल रहा है और साथ में आपको मिल रहा है Adobe stock का free 30 days का trial तो इसको भी add करेंगे अब next अब email id एंटर करके continue करेंगे फिर आपसे आपके debit या credit card की information मांगी जाएगी तो वह आपको share करना है make sure visa या mastercard होना चाहिए और जैसे ही आपका 14 days का free trial खतम होगा उसके बाद payment आपसे deduct कर ली जाएगी details fill करने के बाद agree and subscribe करो अब plan activate हो गया यहां से password create कर लेना अब new tab open करके search करना है creative cloud download first link open करो और यहां से download करके install कर लो अब sign in करना है तो वह email id password यूज़ करो जो आपने membership के दौरान यूज़ किया था और अब आपके सामने सब software मौझूद है तो यहां से यह देखो light room इसको install कर लेना अब कुछ लोग मुझसे कहेंगे कि भाई यह 1915 रुपए क्यों खर्च करने है कोई cracked वगेरा बताओ तो भाई फिर से कहूंगा कि थोड़े पैसे बचाने के चक्कर में cracked software के तरफ मत जाओ अपने laptop PC पर risk मतलो especially अपने data पर risk मतलो क्योंकि अगर थोड़ी सी भी गड़बर हो गई न जो कि cracked software के साथ हमेशा होती है तो आप इस amount का 10 से 15 गुना जादा pay करोगे laptop PC को repair कराने के लि मेटी वीडियो के अंदर तब तक के लिए बाई